हेलो एभरीवन लेलकम टू अभीपीडिया पाव ड़ाड़ अ मन्योग याज और सिसर चुट प्रिविएस एयर के सिरीज के अंदर आज का हमारा टोपिक है अलफाट है अलफाट हैस्यूमेश्यूमेय क् सिरीज्ट के अंदर आपका number series alphabetic series और the combination of all numbers series number alphabet symbol series सभी आपका include हो जाते है तो 2015 के अदर one question था ठीक है इन 2018 again one question 16 17 के अंदर alphanumeric series में कोई भी question exam में नहीं ता okay yes but आप देखेंगे कि 2019 के अगर हम 2020 का देखते हैं तो थ्री कोस्टिंस वर फ्रोम इल्फानुमेरिक सीरीज डैट मींस की इंपोर्टेंट टॉपिक बनता है आपका ठीक है मैं आपने पास में 16 17 में कोस्टिं नहीं था बट 18 19 20 के अंदर अगर हम देखें तो लगातार हर बार आपके अल्फानुमेरिक सीरीज के अंदर से कोस्टिं आ रहे हैं ओके सो अल्फानुमेरिक सीरीज एक ऐसा टोपिक है जिसको अगर हम थोड़ा से ध्यान से समझ लेते हैं तो आप इसली एक्जाम के अंदर अटेंट करके आ सकते हूं ठीक है विद्फूल एक्यूरेसी ओके तो आज हम देख रहे है पर विद्फानुमेरिक सीरीज के अंदर कौन-कौन से कोस्टिंस एक्जाम में आए हुए थे पहले हम प्रिविए से कोस्टिंस देखेंगे एड आट अट आट विदिसकस्ट सम् इंपोर्टन कोस्टिंस अल्सों ओक्यू तो लेत एस स्टार्ट विद फिस्ट कोश्टिं देखते हैं फर्स्ट कोश्टिंट यह सब्सक्राइब कोश्टिंस अन्यार स्क्रीन तो अब देखें जब भी कभी नंबर सी जाती है सबसे पहला जो वारा पॉइंट होता है दैट इस तो फांड आट दिफरेंस ओके सबसे पहला हम क्या देखते हैं कि डिफरेंस से अगर म से देख नी सकती ही ठीक है क्योंकि हÊंकि हमारे पास एक है बाट अगर हम आगे देखें नंबर के अंदर तो यहां पर आपh देख रहें कितना है तैन का दिफरेंस है यहां पर हम देख रहें कितना है 12 को 10-12, तुटु का दिफरेंस चुयल रागे इन दो टर्म्स के बीच में अगें कितना होना चाहिए 8 का डिफरेंस होना चाहिए और इन दो टर्म्स के बीच में 6 का डिफरेंस होना चाहिए ओके तो अगर हम यहाँ पे 6 के अंदर 7 के अंदर 6 add करते हैं then we will get 13 ओके अब देखो यहीं सेम सीरीज हमारी फोलो हो रही है यह नहीं हो रही हां जी 13 में जब हम 8 add कर रहें then we get 21 that means की बिलकुल करेक्ट है तो आंसर क्या हो जाएगा आपके पास 13 13 will be the correct answer okay yes so let us move to the next one next question is on the screen yes next question was asked in 2018 and the question was in the form of date yes date की form में question था आपका सिरीज का क्या है देखी this is 4 12 95 बारा आपके पास में 4 दिसंबर उनिस्सों पिचान में तरह से देखा जाए ठीक है न उसके बात कहा रहा 1196 291 96 and then 26 296 तो अभी next term क्या होगी this is the question तो आप देखो अगर यहां पर हम difference देखते हैं तो आप देखोगी कि 4 दिसंबर की बात हो रही है ठीक है यहां पर 95 दिसंबर की बात में क्या आएगा जैन आएगा जैन आएगा तो यहां पर हम difference देखे तो क्या difference आ रहा है कि अगर चार बारा से अगर हमें कत्तिस तक का देखते हैं ठीक है ना तो कितना हो गया आपके पास में 27 और आगे फरस्ट है यहां पर आपका जैन आ गया तो कितना का difference हो गया 28 का that means कि चोटल डिफरेंस जो हो है 28 देज का सब्सक्राइब तो यहां पर आपने पास में 28 देज का डिफरेंस आ रहा है ओके आगे अगर मैं देखो यहां पर यहां पर 29 जैन 1996 से 26 फैब आगया आपका ठीक है ना तो यहां पर देखो 29 से 31 तक दो दिन तो यह होगे उसके बाद 26 तक 26 देज आपके किसके है फैब के यहां पर यहां पर आप देखो कि फैब के अंदर भी क्या है 96 96 यहां पर हमें ध्यान देना पड़ेगा कि यह ली पियर है ली पियर है दैट मिन्स की फैब के अंदर 29 देज होंगे 29 देज होंगे तो 26 से 29 थी डेज तो यह हो गया आपके उसके बाद अगर हम मार्च में जाते है तो मार्च का कितना हो गया 25 देज चाहिए हमें तो 25 तो क्या आज आएगा आपके पास में 25th मार्च yes this is 5 96 so next term will be 25th मार्च 96 okay point is clear कि यहाँ पे ध्यान रखना है कि 96 is a leap year okay yes next question देखें कि अब अगर यहाँ पर हम देखें तो difference का तो बनिंडा क्या हो रहा है एक बिलकुल छोटा नंबर है फिर एक काफी बड़ा नंबर ठीक है ना फिर एक छोटा नंबर है फिर एक बड़ा नंबर है बट इन नंबर्स को देखके देखो इन नंबर्स को अगर हम देखते हैं तो हमारे माइंड में कुछ क्लिक करता है कि क्या है यह 4196 16 क्या है हां जी दीज आर दस्केयर ऑफ एनी नंबर को के स्केयर है यहाँ पर और स्केयर भी आप देखो कि यहाँ पर अपने पास में जो स्केयर आ रहा है यह स्मॉलर टर्म का एक सिरीज बन रही है और यहाँ पर अपने पास में एकर मैं देखूं तो हमारे पास में जो दूसरी बन रही है वो बिगर नंबर के सिरीज बन रही है यह स्क्लियर ओके टर्म गुषण मार्क कि जैगे है पर मैं क्या आ एक भी सिस दो कि अब यहां पर आप देख रहे हो कि यह कि स्का स्केयर रहा है पर यहां फो देख रही है square जा रहे हैं आरे पास में अब यहां पर अगर मैं देखते हूं नीचे दू जो दूसरी सिरीज है तो यहां पर आप देख रहो 14 square then 12 square okay then 10 square तो अब क्या आएगा देखो 22 का difference 14 12 10 that means उसके बाद क्या आएगा 8 square तो 8 square 8 square क्या बनता है अपने पास में 64 तो आंसर क्या आजाएगा आपके पास 64 so 64 will be the correct answer yes हाँ जी clear है सभी को अगर आपको कहीं पे कोई भी डाउट आता है yes किसी भी student को कोई भी डाउट कहीं पे आ रहा है then आपने क्या करना without any hesitation you can comment in the comment section I will try my level best क्या आपका डाउट क्लियर किया जै ओके हां जी अगर आपको लगता है इस वीडियो इस helpful for you then please share this video yes share and like this video अगर आपको लगता है कि हां जी seriously है आप मारे लिए helpful तो शेर जरूर करना सभी ने और जिन्होंने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है वह subscribe कर लिए तो दैट कि ने भी अपडेट से वह आप लोगों तक पहुच जाए इसके अलावा जिन्होंने यह प्रिवियस यह की सिरीज है यह जो प्रिवियस यह सिरीज है इसके अंदर हमारे 30 प्रोवाइड कर रहे हैं और जितने भी फाइव यह के सभी के सभी डिसकस किये जाएंगे तो फ्री ऑफ कोस्ट है आप इसको रिजिस्टर कर सकते जहां से आपको सारे सीक्वेंस वाइज विद पीडियाफ आपके पास में अवलेबल होगा एक तो पीडियाफ के साथ में पर है दूसरा ही है कि वहाँ पर इस एम टॉबिक पे आपको एक टेस्ट भी अवलेबल तो आप टेस्थ बी अटेम्ट कर सकते हैं तो टेस्ट और आपको फ्रीम अवलेबल है और सबसे बढ़ी बात है कि सारे इंपोर्तन कोस्टियन संद्ध कर रहे हैं क्वर्ण के को स्च से सारे एक एक कोश्चिन काफी इंपोर्टेंट कोश्चिन से ओके यस सो नेक्स्ट कोश्चिन की तरफ मुव करते हैं नेक्स्ट कोश्चिन अगें 2019 का कोश्चिन है देखते हैं क्या है कोश्चिन यस वाट इस एक्स इन दा सिक्वेंस दिस वर 132 129 124 117 106 93 and x अब यहां पर है यहां जो सिरीज है आप कहारे कि x की जगह पर क्या आएगा this is x और कोश्चिन मार्क आप दोनों को एक की टर्म में लेके चलना हैस अभी ने तो यहां पर आप देखरींग डिफरेंस कितना है थोड़ा सा डिफरेंस चाल रहा है देट लिएमारे पास से डिफरेंस की सरी देखो minus 3 हो रहा है उसके बाद अगर मैं देखू तो क्या हो रहा है minus 5 then minus 7 then minus 11 and then minus 13 अब यहाँ पे एक बार माइंड में आता है कि हाँ जी ओड़ ओड नमबर चल रहा है 3 5 7 9 बट 9 तो नहीं है यहाँ पे हां जी आप ध्यान से देखे 9 नहीं है यहाँ पे सिदा क्या रहा है 11 then 13 अब दूसरा देखो concept यहाँ पर यह नंबर क्या कौन से नंबर है all these are prime numbers that means कि जो difference है differences of prime number yes prime number minus हो रहा है तो अब यहाँ पर आप देखो 13 से next prime number क्या है 13 सी next prime number is 17 that means कि we will minus 17 over here यहाँ से हम इसको 17 को minus करेंगे अपने पास में क्या आ जाएगा this will be our 86 76 okay तो क्या आ जाएगा आपके पास में 76 हाँ जी क्लियर है बिल्कुल क्या है देखो difference हो रहा है यह नहीं देखना कि हाँ जी और number चल रहे है टू टू का difference तू टू का difference नहीं है क्योंकि यहाँ पर 9 नहीं है that means what कि prime numbers है prime number के अंदर देखे आप 11 11 के बाद 13 13 से next prime number लेना आपको next prime number is 17 okay so you will take 17 okay तो 17 हम minus करेंगे and we get 76 as the answer okay yes next question is again alphabet की series है हमारे पास 2019 का question है consider the following sequence that follow some arrangement क्या arrangement follow कर रहा है तो यहाँ पर जब भी इस तरह की series आती है तो पहले ही हमने एक बर देख लेना है कि series को कि कितने letters हैं यहाँ पर जब भी इस तरह की series आती है वैसे यह तो simple series है फिर पर मैं आपको method बताते हैं जब भी इस तरह की series आती है तो हमने क्या करना देखो कि number of alphabet कितने है 1 2 3 4 5 6 7 8 yes 15 alphabet 15 है that means की जो हमारे पास में अगर हम इसको डिवाइड करते हैं या तो 33 के पार्ट में आप इसको डिवाइड कर सकते हैं या फिर 55 से वहां से आपका logic लग जाएगा तो अगर हम इसको 33 डिवाइड करते हैं तो देखो c a फिर c c a तो यहां से हमारा logic नहीं निकल के आ रहा ठीक है तो अगर मैं दूसरा देखूं तो अगर मैं इसको 55 के टर्म्स में डिवाइड करती हूं यह अगर हम इसको 55 करके डिवाइड करते हैं तो आप देखो यहां पे आपके पास में क्या बंद रहे हैं दो Hiç Records 1 2 3 4 5 ओके बंद टो 3 4 5 और 5 अपने पास में यहां से आप देखो तो कुछ आपको देखने को मिल रहा है यह जो लएक यह बेट रहरा है फिक इसके भी मश्टा सबीडर करेद के destac लिए यहां पर लगा कि जो स्टार्टिंग के टू लेटर से वह रिपीट हो रहे है और उसके बाद जो नेक्स्ट लेटर है ठीक है ना वह डिफ्रेंट है और उसके बाद जो प्राटेंग में तू लेटर्स होगा आपके एंड में लग रहे है हां जी फाइव के कॉंबिनेशन BCC और उसके बाद देखो अब हमारे पास में यहां पर तो C आ गया लास्ट और फॉर्स्ट दोनों रिपीट होने यहां पर क्या आजाएगा अपने पास में B और clear तो से इस क्या बनगे हमारे पास C C C A A B A B B C B B ओके तो क्या रहा है C B B B C B B B so B will be the correct answer हां जी clear है बिल्कुल yes next देखिए next question is in the sequence एक sequence आपके पास गीवन है 2019 का question है करा how many such 5s are there in there which are not immediately preceded by 3 but immediately followed by 7 क्या check करना हमने 5 check करना है ठीक है कितने 5 है जिसके बाद में 7 है बट पहले 3 नहीं होना चाहिए तो कितने 5 है अगर हम simple 5 की बात करें तो देखो 1 2 3 1 2 and this is 3 ओके दिर थ्री 5 अब इनके बाद में 7 होना चाहिए तो आप देखरो इसके बाद इसके बाद भी 7 इसके बाद भी 7 इसके बाद भी 7 बट दूसरी कंडिशन क्या थी नोट immediately preceded by 3 जिससे पहले 3 नहीं होना चाहिए तो इससे तो पहले 3 है तो यह ऐसा हमारे पास 5 है जिससे पहले 3 नहीं है बट उसके बाद में क्या है 7 है ओके यस नेक्स देखिए यस नेक्स कोश्चन अगे अब का 2020 का कोश्चन है यस 2020 का कोश्चन है क्या है कोश्चन देखिए इस simple mathematical operation in each number of sequence 14, 18, 20, 24, 30, 32 results into a sequence with respect to prime numbers with respect to prime number which one of the following will be the next number in the sequence हाँ जी कोश्चन क्या कह रहा है कि जो हमारे पास में series given है तो इस पे कुछ अगर हम operation perform करते हैं हर एक number पे अगर मैं हर एक number पे same operation perform करते हूं तो मुझे क्या मिल रहा है प्राइम नंबर मिल रहा है तो अब बताओ कि next number क्या होगा तो इसने condition दिया हमें कि क्या प्राइम नंबर मिल रहा है तो आप देखा अगर 14 का हम देखें तो 14 में अगर मैं एड करती हूं जन प्राइम नंबर नहीं आता हना वन एड करते हैं तो 15 आ रहे से वन माइनस करते हैं 19 24 से वन माइनस करेंगे 23 30 से 29 एंड 32 से 31 ओके तो हमारे पास आप ध्यान से देखो सारे के सारे प्राइम नंबर सागे यही तो था कोश्चन कि अग जो सीक्वेंस है इसके साथ में अगर आप कोई रिजल्ट लिकार रिजल्ट्स इन ए सीक्वेंस वि नेक्स प्राइम नंबर कौन सा आता है यास नेक्स प्राइम नंबर क्या आता हमारे पास में 37 37 is a prime number तो अगर यहाँ पर 37 आएगा तो नेक्स टरम क्या यहाँ पर देखो 31 से नेक्स्ट है ना तो यहाँ पर क्या आ जायएगा इसका मतलब 38 ओके सो आंसर क्या जायएगा 38 38 will be the correct answer is the question clear yes and it out in this question simple sum just like a prime number series benrya mari kobe hama karo operation perform car raha is kept respect me to have a prime number spill rate to have me why same operation perform care next prime number are gonna talk same day 38 say be one minus current we get prime number okay so 38 will be the correct answer next question is yeah consider the following arrangement that has some missing letters this kind of missing letters the missing letter which is complete the arrangement target missing letters again the cool city series abhi hama paas miti 2019 may be a series a exam together 20 20 maybe a series so abhi many but I can't take a star a key series can drapher bana so okay so that's the problem making number of alphabets kitneti hapa rammed eqo mere past me kitna alphabets are four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen fifteen sixteen sixteen twenty yes there are twenty okay that means ki kya hoga ten ten ka pair bana sakta ten ka dekhaen to copy bada pair benja tekenna five five ka karlete am tekenna tens ki bada five five ka agarum pair bana tekena to five ka pair agar me loo to kya hacağan nahi ta ATA gleichou a Toussaintvi अब यहां पर आप देखो आपके पास में क्या सीरीज चल रही है अब हमने ध्यान देना है कि क्या हो रहे है एबी एबी देखो ध्यान से देखे एबी एबी ठीक है यहां पर भी CD लगातार रंबर आ रहे हैं ठीक है के02 मुझे बन रहे हैं ठीक है डाट पचाल गया ऑस यहां में से स्टार्ट एबी सबर आरह रहे हैं जो start ओर वही end में आ रहा देखो डी से start to end में भी D है C से start to end में भी C है ओके तो यहां पर A से start to that means कि यहां पर क्या आ जाएगा हमारे पास A आ जाएगा clear that means कि क्या क्या आएगा मिरे पास A C C and E ओके और यह हमारे पास का है option C के अंदर that means option C will be the correct answer okay yes option C will be the correct answer next देखे 2020 का question है again alphanumeric series आपके पास में given एक आपके पास में numbers की series है क्या है आपके पास consider the following sequence of numbers 5 1 4 7 3 9 इस तरह से पूरे numbers की एक series है now what is the question how many odd numbers ध्यान से देखेंगे how many odd numbers are followed by odd numbers in the above sequence winsky एक odd number है और odd के आगे क्या होना चाहिए odd number ही होना चाहिए done तो अब देखेंगे यहां से अब यहां पे 5 क्या है odd number 5 से अगर हम आगे देख रहे है अब यहां पे देखो अगला odd number क्या है 3 3 के बाद 9 है अगर अगे आपके पास odd number है एक हमारे पास में यह हो जाएगा आगे देखो 9 के बाद है 8 9 odd number बट उसके बाद में odd number नहीं है that means you will not take this one ओके अब आगे हम दोर देखते यह अपने पास में odd number 5 के बाद क्या है 7 5 के बाद क्या है हमारे पास 7 बट 7 के बाद 2 नहीं है तो सिरफ एक ही पेर बनेगा ठीक है न तो हम सिरफ इसी को लेंगे 5 को आगे देखो 3 3 के बाद है 1 ओके एंड 1 के बाद गेन odd number नमबर है means 5 तो 3 को भी consider करेंगे हम 1 को भी consider करेंगे ऐगे आगे अगए अगर हम देखते इसीजुड नमबर बट इसके आगे क्या है even number इसको नहीं ढाın अचिटर करेंगए इसके बाद भी even ध to हमारे पास में कितने नंबर आगे यहाँ पे देखो 1 1 5 होग है, 1, 2, 3, 4, 5 and 6, that means 6, okay, so answer will be 6, clear है विलकुल, yes, next question, again similar important questions हम discuss कर रहे हैं कि हाँ जी इसी तरह है कि और भी question कुछ भी exam में आ सकता है, तो यहाँ पर देखे हमारे पास में एक series है, series of alphabet, numbers and symbols, कुछ भी हो सकता है, obviously, अगर हम पिछले questions देखे हैं, तो उसके according हमारे पास में question कुछ भी आ सकता है, exam के अदर, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, क्या है, how many such consonants are there, क्या है, consonants, are there in the above arrangement, each of which is immediately preceded by a number, consonant, consonant से पहले क्या आना चाहिए, कह रहे है, number, but not immediately followed by letter, but उसके बाद में letter नहीं आना चाहिए, okay, condition, ध्यान से देखे है, क्या कह रहा है, कि which is preceded, immediately preceded by a number, means कि consonant से पहले number होना चाहिए, okay, but उसके बाद में letter नहीं होना चाहिए, okay, तो यहाँ पर आप देख रहे हो, कि start करते हम consonant देखो, यह consonant है हमारे पास, अब इस consonant से आगे देखो, क्या है, number, बट उसके बाद में letter है नहीं है, that means we can take this one, okay, उसके बाद हम आगे आते, consonant, consonant के बाद में number नहीं है, यह consonant है, इस consonant के बाद इस vacant已 हो, consonant कॉंसोननेंट से पहले, क्या है number, यह weekend और देखो, यह बट बहुम है, है इसको नहीं लेंगे इससे पहले नमबर नहीं है यह इसके पास यह हमारे पास में कॉंसोनेंट से पहले नमबर बाद में लेटर नहीं है इसको भी हम नंबर है कॉंसोनेंट्स से पहले नंबर उसके बाद में क्या है अगे नंबर है ल बट उसके बाद भी डिम्टार आOb उसके बाद में हमारे पास मेंक लैटर आराया लेका मिच को नहीं एंगगे अब आप देखो यहाँ पर कितने आगे हमारे पास में 1, 2 and 3, so 3 will be the current answer, preceded by means उससे पहले कह रहा है वो जो भी तरह से एक बार condition को no down कर लिया करो ठीक है, और उसके बाद में कहाएगा, बस यही हमने देखना है, ओके, yes, next देखते हैं, next is same, आपके पास में series है, और question कहा, which of the following is third to the left of 10th from the left end, yes, which of the following is the third to the left of 10th from the left end in the above arrangement, अब यहाँ पर एक तो आप क्या कर सकते हो, हाँ जी, जब भी से रहा कोश्चन आता है, हमने लास्ट से उठाना, 10th from the left end, left से 10th देखो गया, left से 10th और उसका 3rd to the left, फिर उसके left में 3rd जाओगे, ठीक है, तो आपके 2 step हो जाए इससे अच्छा देखो ध्यान से देखो जब भी सरह काता है, तो देखो क्या करें, 10th from the left, और यहाँ पर क्या करें, 3rd to the left, तो दोनों लेफ्ट लेफ्ट है, इसको माइनस कर दो क्या आगे, हमारे पास 7th, that means कि 7th from left, just check 7th from the left, that will be your answer, तो यहाँ पर हम देखेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, that means E will be the correct answer, okay, clear है, हाँ जी, अगर आपके पास में left, left है, right, light है, देखो, left और left है, तो हम क्या करेंगे, minus करेंगे, right, right है, then minus करेंगे, एक left है, एक राइट है, तो हम क्या करेंगे, add कर देखो, point clear है, yes, अगर वैसे हम देखेंगे, तो वैसे कैसे करेंगे, देखो yes, दूसरा क्या है, यहाँ पर उसने कहा है, कि third to the left of the tenth from the left, पहले हम tenth जाएंगे left से, yes, tenth from the left जाएंगे, 7th, 8th, 9th, 10th, यह मिल जाएगा हमें, अब उसके बात करें, third to the left, अब इसकी left में वापी जाना है, third, तो 1, 2 and 3, अगेर आपके पास क्या जाएगा, E will be the correct answer, okay, तो आ इसको count कर लो, okay, yes, next देखी, next again there is the same series and the question is four of the following five, four of the following five are alike in certain way based on their position in the above arrangement, so form a group, और शी क्या बन रहेख, group बन रहेख, which is, which one is not belong to the group, कैता कि इसके अंदर से, sorry, यहाँ पर five की जगए पर four आएगा, done, करा कि बताओ कि कौन सा belong नहीं करता, okay, तो अब पहले देखते हैं कि यहाँ पर logic क्या लगा रखा है, इन्होंने जो भी group बना हुआ है, तो यहाँ पर हम देख रहे है, two, we, क्यों, अब इस तरह है कि जब भी आपके पास आता है, पहले सिरीज में से देखो कि two कहाँ पर है, two कहाँ पर हमारी सिरीज में यह है, two, we, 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 we means, एक छोड़ा आमने और राइट चलेगे, done, yes, second क्या है, क्यों, क्यों अगर मैं देखो तो two से, एक इसको skip किया हमने और यहाँ पर रहे, left चलेगे, that means कि मेरा number क्या, मेरा जो group है group क्या बन रहा है, कि कोई भी एक, कोई भी मेरे पास में यहाँ पर, एक, letter, number, या फिर आप, symbol, कुछ भी कहलो, जो भी आपको first, first, second, second is, keep one in the right side, and take the second one, same way, third, जो है, skip one from the left side, and take the next, okay, तो यहाँ पर यह लोजिक लग रहा, दूसरा देखते है, जे पर जाएंगे, जे देखो अगेन, एक को स्कूइस को स्किप किया, एफ आ गया, इधर से स्किप किया, तो हमारे पास में, copyright आ गया, यहाँ पर यह यह, that means कि यह भी सेम दोनों के दोनों के अंदर सेम लोजिक लग रहे, okay, next, देखिए, 165, अब बन देखते हैं, बन यह है, ठीक है, बन से एक क को स्किप किया, यह आ गया, बन से एक को स्किप किया, यह आ गया, that means 165, यह भी बिल्कुल, सेम ग्रूप को फोलो कर रहे, ठीक है, next, देखिए, TP पर संटेज, T देखिए, यहाँ पर कहाँ पर है, आपके पास में, this is T, TP, अब यहाँ पर देखो, टू स्किप करके पी आ र जाएगा, D will be the correct answer, because D is not belonging that group, then, बाकी में अपना सेम लोजिक लग रहे, D के अंदर जो है, different logic है, okay, so I hope, जैसे, अगर इस तरह का कोई question आएगा, कर लेंगे आप exam के अंदर, yes, आपने देखना है कि लोजिक क्या लगा हुआ है, सभी के अंदर, सभी के अंदर आपका एक सेम logic लगा हुआ होगा, एक ऐसा होगा, आपके पास में option, जिसमें different logic होगा, okay, yes, so next, देखिए, कर दो, questions are based upon the following six, three letter words, अब यहाँ पर देखिए, कुछ letter word क्या आपके आपके आपस में, आरे, T, R, E, P, O, K, O, L, A, R, E, S, I, N, U, T, E, okay, अब question क्या है, क्याता है, if C is added in the beginning of the words, that start with a vowel, ठीक है, क्याता है, क्याता है, जो भी वोवल से शुरू हो रहा है, तो उसके अंदर क्या करना है, सब के आगे, C लगा देए, ना आपने, okay, अब question क्या है, कि, then how many meaningful English words can be formed, तो क्याता है, कि इंग्लीश के कितने words बन जाए, तो अब यहाँ पर देखो, इसके आगे म अगे, उसके बाद हमारे पास में क्या है, अगर हम इसके आगे भी C लगा देते, तो क्या बन जाएगा, अपने पास में, cute, yes, क्या बन जाएगा, cute, तो cute क्या है, cute भी अगे ने, एक meaningful word है, done, तो अब question क्या है, देखो, ध्यान से देखेंगे, क्या रहा है, if C is added in the beginning of the word, that start with a vowel, जो जो भी vowel से हमारे पास शुरू हो रहे थे, हमने सभी के आगे C लगा दिया, then how many meaningful English word can be formed, तो meaningful English words कितने बन जाएगे इसके अंदर से, this is the answer, this is the question, ठीक है, तो यहाँ पर आप मेनिंफुल वार्ड देख रहे हो, कौन-कौन से अपने पास में, call is a meaningful word, yes, this is a cloth, okay, care is a meaningful word, cute is a meaningful word, इसके अलावा, आपके पास में, sin is a meaningful word, तो टोटल कितने होगे, आपके पास में, four होगी, तो answer क्या आजाएगा, आपने पास, four will be the correct answer, yes, clear है, हाँ जी, इस वाले question के अंदर थोड़ा सा, एक important point है, क्योंकि यहाँ पे, देखो, काफिल जगहा पे आप देखोगे कि यहाँ पे, जो सी है, बच्चे क्या करते है, सभी के सामने, सी पूट कर देते, ठीक है, सभी के सामने, अगर हम सी पूट करेंगे, तो आपके पास तरफ थी, ऐसे words होंगे, जो meaningful है, जैसे यहाँ पे, इसके सामने भी, इसके साथ भी, और इसके साथ भी, बट त्यान अगर अपने पास, 4 will be the correct answer, yes, next question is, following question are based on the 5, 3 digit numbers, अभी हाँ पे 5 अपने पास में, 3 digit number, okay, if 2 is added to the first digit of every even number, yes, क्या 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 रहा है, जिक्ते भी even number है, उसका first digit में हमने क्या करना, 2 add करना, okay, and 1 is subtracted from the first digit of every odd number, और जो और नम्बर है, उसमें से हमने क्या करना है, subtract करना है, then what will be the difference between the second largest and second smallest number, yes, अब ध्यान से देखेंगे, हम, 6, 5, 7, then 4, 1, 2, 5, 6, 8, 4, 1, 3, and 6, 7, 2, these are the 5 numbers, 3 digit numbers, अब यहाँ पे उसने क्या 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 है, क्या है, क्या है, क्या है, और नम्बर है, जब और नम्बर है, तुसमें से क्या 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 है, 1, subtract करना हमने, तो क्या आज आएगा, यहाँ पे अपने पास में, 557, हाँ जी, इवन नम्बर है, तो इवन नम्बर के अंदर क्या करना, आपको 2, add करना है, first digit के अंदर, ठीक है, हाँ जी, इवन नम्बर है, इवन नम्बर है, तो क्या करेंगे, हम 2, add कर देंगे, ओड नम्बर है, that means कि 1, minus कर देंगे, इवन नंबर है तो क्या करेंगे हम टू एड़ करते हैं यह पॉइंट क्लियर है टू इड़ इंद फॉस्ट डिजिट नंबर में डैड नहीं करना कि हां जी आप क्या करो कि यहां जी इसके अंदर आप एक जैसे ओड है तो यहां से वन माइनस करके 656 कर दो यह नहीं करना है ओके उसने काया कि एड़ टू दा फॉस्ट डिजिट ओके यहां पर जब भी सिरीज में इस तरह की सिरीज आते हैं तो डिजिट्स पर बार को था ध्यान रखना ठीक है तो यहां पर आपके पास में क्या गया 557 612 768 313 & 872 अब क्या है लाग सेकिंड लार्जर्ट डीन गेंट थेख्थने खर्ङा अगर हम लाग्जर्षे स्बसे बड़ा नंबर कॉन से यह है इस शुक्ती महीं अब diplomacy आ जाये कहां आपके पास में जहें to 211, okay, so 211 will be the correct answer, बिल्कुल क्लियर है, तो इस तरह कि अगर कोई भी सिरीज आपके number based, I hope सारे कर लेंगे, okay, yes, next देखते हैं, yes, next question is on your screen, क्या है, what should be, what should come in place of question mark in the following number series, there is a number series, and we want to find out what will come in this place of question mark, okay, तो अब यहाँ पर ऐसा है कि कुछ सिरीज हमारे पास में ऐसी होते हैं, जो आपके plus minus करके आपके पास आजाते हैं, कुछ multiplication करके आजाते हैं, तो number series पर जितने आप प्रैक्टिस करोगे, उसी से ही आपको logic find out करने आपको आएंगे, तो यहाँ पर इन numbers को देखके देखो, अपने पास में क्या logic निकल के आ रहा है, 132, 132, अब यहाँ पर आप देखिए, कि 132, उसके बाद क्या है, 156, then 210, and 214, and 272, तो यहाँ से हम देख रहे हैं, कि हमारे पास में difference की series तो नहीं बन रही है, ओक तो हम देखते कि क्या हो सकता है, तो आप देखो, 11 into 12, अगर मैं 11 into 12 करती है, then I get 132, done, उसके बाद देखिए, अगर मैं करू 12 into 13, 12 into 13 कितना होता है, 156, तो यहाँ से हमें logic मिल गया, कि क्या हो रहा है, कि दो, दो consecutive numbers है, उनका multiplication हो रहा है, ठीक है, और consecutive number में भी क्या हो रहा ह ओके, तो next में क्या हो गए, 13 आगया जाएगा, 13 to next number is 14, ओके, तो हमारे पास में number क्या आजाएगा, 182, बिल्कुल clear है, हाँ जी, एक पर check करने के लिए हम क्या कर सकते, एक बार next number पे भी apply करके देखो, आप, next number अगर मैं देखू, तो 14 से next क्या आएगा, 15, और यहाँ पर ह 14, तो हम next क्या लेंगे, यहाँ पर 14 लेंगे, ध्यान रखना है, कभी भी जैसे उपर से सिरीज चल रहे हैं, वही आपको logic यहाँ पर apply कर रहे है, तो यहाँ पर क्या करोगे, 14 है, तो हम यहाँ पर 14 ही लेंगे, 14 into 15, 14 into 15 कितना हो जाएगा, 210, यहाँ पर भी क्या आ रहे है, 200, and 10 आ रहे, that means की बिलकुल करेक्ट लोजिक लगा हमारा, ठीक है, you can also apply in the next number, 15 into 16, yes, 15 into 16 अपने पास में कितना हो गया, 240, and then 16 into 17, को अगर आप देखते हो, तो यह अपने पास में वैल्यू कितने आ जाएगी, 272, ओके, तो आंसर क्या आगे हमारा यहाँ पर, 182, तो यह 182 बिलकुल करेक्ट आपसर, ओके, यह अगर आपको लगता है कि हां जी, इस तरह के कोस्चिन में इसली कर सकता हूं, ठीक है, कर सकते हूं, then well and good, बहुत अच्छी बात है, अगर प्रोब्लम आ रहे, then आप सिरफ एल्फानुमेरिक सिरीज, डिस्रिप्शन में लिंक गीवन है Okay, thank you.